jharkhand में राज्यसभा चुनाव के दौरान जे एम एम द्वारा कथित रूप से कांग्रेस को विश्वास में लिए बिना प्रत्याशी घोषित किए जाने से पार्टी के अंदर नाराजगी की खबर आई है। नई दिल्ली से ranchi पहुंचे प्रदेश कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने करीब छह घंटे तक अलग अलग सभी विधायकों को बुलाकर बातचीत की। देर शाम अविनाश पांडे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलने उनके आवास पर भी पहुंचे। सी एम हेमंत सोरेन से मिलकर मुख्यमंत्री आवास से बाहर निकलने पर अविनाश पांडे ने कहा कि पार्टी विधायकों की कोई नाराजगी जैसी बात नहीं है। सभी विधायकों से बात हुई, उन सभी ने अपने क्षेत्र की जन समस्याओं और सरकार के कार्यों को गति देने पर चर्चा की। राज्यसभा चुनाव में उम्मीदवार के संबंध में पूछे गए एक प्रश्न के उत्तर में अविनाश पांडे ने कहा कि कांग्रेस पार्टी के पास चुनाव में जीत के लिए आवश्यक संख्या बल नहीं है, जबकि जे एम एम के पास पर्याप्त संख्या बल था। वहीं सभी पार्टी की अपनी बाध्यता और दबाव होता है, इसलिए जे एम एम की ओर से उम्मीदवार की घोषणा की गई। हालांकि गठबंधन सरकार में मिलकर उम्मीदवार घोषित करना अच्छा होता है।
सर एक मिनट अगर उतर जाए।
नहीं, बहुत अच्छी एक सौहार्द मुलाकात थी। ऑनरेबल हमारे जो सी एल पी नेताजी और हमारे पी सी सी अध्यक्ष दोनों के साथ, माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ में आने वाले दिनों के सभी कार्यक्रमों के बारे में, जो बाई इलेक्शंस हैं और हमारे जो प्रोग्राम्स हैं, उन सभी विषयों पर चर्चा हुई और बहुत जल्दी ही इसके बारे में कल फिर से मुलाकात होगी।
राज्यसभा में जो नैतिक हत्या हुई थी
राज्यसभा को लेकर
जी,
उसको लेकर क्या बात हुई?
नाराजगी नाराजगी खत्म।
राज्यसभा के बारे में जो आप लोग मीडिया में बोल रहे हैं नाराजगी है, उसके बाद मैं कल बहुत स्पष्ट रूप से माननीय सोनिया जी की बैठक के बाद में मीडिया से भी मैंने बहुत रूबरू होकर कहा, आज सवेरे भी आपसे कहा कि राज्यसभा में बहुत स्पष्ट है कि सभी हमारी सबकी इच्छा थी कि सब लोग मिलके आपसी समझबूझ के साथ में एक कॉमन कैंडिडेट को हम सामने प्रस्तावित करें। उसके चलते हुए देखिए पार्टी के भी कुछ कंपल्शंस होते हैं, संख्या एक दूसरा एक वो है। जे एम एम के पास में उनकी संख्या थी, कांग्रेस के पास में संख्या नहीं है और स्वाभाविक है कि हमारा ये प्रपोजल था कि सब मिलकर एक कैंडिडेट को प्रस्तावित करें। तो जो भी जिसके चलते हुए आज जे एम एम का कैंडिडेट का उन्हें नॉमिनेशन किया हुआ है, हमारी शुभकामनाएं उनके साथ।
सर नॉमिनेशन आप लोग नामांकन में नहीं गए सर, कांग्रेस का कोई
आप लोग क्यों नहीं गए सर नामांकन में?
नहीं, नामांकन की बात तो उसकी नहीं थी, because ये एक, एक तौर पे ये बहुत क्लियर था, जैसे बताया था उनने भी बताया कि बातचीत तो हमारी हुई है, लेकिन उनने जे एम एम का एक कैंडिडेट जिसको हमने प्रस्तावित किया हुआ है उसके चलते हुए बाकी जितने लोग थे हमारी बैठक चल रही थी बाकी जी तो, लेकिन उसमें
नाराजगी
एक एक छोटा सा
किसी प्रकार का दुराव नहीं है
अविनाश जी, ये आपके
सर सर।
और आपस में जो भी है एक समन्वय के चलते हुए आगे भी मिलकर काम।
विधायक। तमाम।